आज मैं आपके साथ चना दाल की रस्पी शेयर करने वाली हूँ बहुत ही यम्मी और टेस्टी हेल्दी चना दाल जो की आप कभी भी बना सकते हैं जटपट बना लोगे बिल्कुल टाइम नहीं लगता है साथ में सोया बिन बड़ी भी है तो चना दाल सोया बविन बड़ी दोनों मिक्स करकर बनाने वाली हूँ तो चलिए मैं बताती हूँ इसके लिए मैं क्या क्या करने वाली हूँ तो देखे ये देखे चौपर में मैंने चौप करने के लिए इसमें अद्रक लसन अद्रक लसन हरी मिर्च और प्याज मैंने काट कर रख लिया है इसे चौप कर लूँगे टमाटर डालेंगे पर हम उसको अलग से चौप करेंगे इसके साथ नहीं इसको अलग चौप करना है तो चलिए पहले इसको चौप कर लेते हैं और फिर उसके बाद मैं बताते हूं अच्छे से भून लेंगे थोड़ा लाल सा कर लेंगे ताकि अच्छे से भून जाए तो इस तरीके से सोया भी बडी को तल कर हम पहले अलग निकाल लेंगे वेंगा हैं मैं लगाने के लिए हम थेज पत्त लिए हैं खड़ी लाल मिर्स लिए हैं खड़ा मसाला जो होता है जाल चिनी शल बर भूम qa वहड लगाते हैं जलिया देंधा कर लेंगे और साथ में डालेंगे तेज पत्ता और खड़ी लाल में डालेंगे और ये देखे ये अथे से भुन जाएगा फिर उसके बाद हम चॉप किया हुआ अपना जो मसाला है वो डालेंगे प्याज अद्रक लसुन तो गाइस ये देखे अब ये चॉप किया हुआ तारा मसाला है वो अब हम डाल दे रहें इसमें इस तरीके से प्याज-द्रक लसन है और हरी मेल खैट आप चाहो तो लसन डालो या और व्लसन जो है आप चाहोगे आप चाहो तो डालोगे य नहीं जब प्याज का देखे थोड़ा सा कच्छा पन निकल गया है उसके बाद यह जो खड़ा गरम मसाला जो रखा था मैंने अब इसे मैं डालूँगी ताकि इसका जो फ्लेवर है ना इक्दम फ्रेश सकता है मुझे थोड़ा सको मैं फ्राई नहीं करते हूं इसे इस तरीके से थ बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इसका मसाले का इसके बाद मैं इसमें एड करूंगी तमाटर तमाटर को मैंने इस तरीके से चौप कर लिया था और अब इसे एड करकर इसे भून लेना है पांत मिनट तक इसे भूनना है ताकि यह थोड़ा सा गल जाए और फिर उसके बा अब मैं इसमें इसमें यह तो सोया बीनबडी है में अड पर ग्यों साथ मैं डाल कुन विए डाल रही हूं है और हवी भून ले मैं अब यहां नमक और हड़ी डाल कर इसे दो मिनट और भूनेंगे दो तीन मिनट और भूनना है अब दाल क्योंद मिनां पताना है। तेंमें बिमेंति के साथ अज कताना है। तो फ्रेंट्स आप देख सकते हो हमारा चना दाल भी जो भून गया है, तीन से चार मिनट मैंने इसे भून दिया, अब इसमें मैं डालूँगी पानी, आप देख सकते हो मैं पानी आड़ काल रही हूं, अंदाजे से आप डालिएगा, जितना मतलब कि इसमें सीती थोड़ा लगता है, चना दाल पकने में टाइम लगता है, तो थोड़ा पानी ज़्यादा डालिएगा, तो ये देखे, मैंने पानी डाल दिया है, अंदाजे से, अब मैं इसमें डालूँगी चीनी, ये देखे, अब मैं डाल भी इसमें चीनी, जरा सा डालना है, एक चमची, हलका सा मिठा साय दाल में इसलिए चीनी डाला जाता है और चीनी डाल कर दाल का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है तो यह ऑफिनल है आप चाहो तो डालो बट चीनी डालने से टेस्ट वाकई में बढ़ जाता है यह अब कूकर में अब हम लगाते हैं धकन और इसे 5-6 सीटी में मेरे के लिए छोड़ देती हूं सो गाइस के देखे हमारा जो चना डाला है सोया बीन बड़ी के साथ बनकर रेडी हो गया है बहुत ही हेल्दी डाल होता है यह और बनाने में भी ज्यादा टाइनी लगता है जटपड बन जाता है इसके साथ आप रोटी खाईए आप इसके साथ चावल खाईए पराठा खाईए बहुत टेस्टी लगता है तो कैसा लगा यह रेसेपी कमेंट्स करकर जरूर बताना वेट करूंगी आपके कमेंट्स का और पसंद आया तो जादा से जादा लोगों तक शेयर भी करना तो चलिए इस वीडियो का अब मैं एंड करूंगी ज टेक क्यार